पर्गोदे वशधी माहि धीयो यो नह प्रचोदयात सच्ची जिग्यासा की बात या सच्चे सथी की बात कल चल रही थे हम सत्य के अनवेसी कैसे बने यदि मनुष्य शत्य की तरह निर्मल और निर्विकार होना चाहता है तो उसे अपनी आत्मा को मुक्त करना होगा कर रीटा ने मुझे ये कहा था इसको और समझाओ अब तुम्हें और ही समझा रहा हूँ अगर तुम्हें सत्य अनवेसन की इच्चा जिग्यासा हो तो तुम्हें अपनी ही अंतर आत्मा को मुक्त करना होगा बंदन को तोड़ करके अपने अंसी परमात्मा की तरह की व्यापक जिग्यासा विश्त्रित होने का प्रियतन आपको करना पड़ेगा इतनी बात समझाई हो तो बोलो नहीं आई हो तो फिर समझाता हूँ मैं एक बात देखता हूँ एक चीटी अपने बिल में चारो तरप से अन्य के दानों को ढूंड ढूंड करके या अपने भूजन को ढूंड ढूंड करके इखटा करती रहती है उसके अंदर जो जिग्यासा है वो इसी चीज की जिग्यासा है और जितना उसको मिलता जाता है उतनी जवानी उसके ऊपर चड़ती जाती है ऐसे ही संसार में सभी जीवों को देखिए वो अपने भोजन की तलास में बस केवल भोजन की तलास में इधर उदर मारे मारे फिर रहे हैं बस इतनी ही उनकी जिग्यासा है एक कीडा कबार के अंदर इसलिए छुपा हुआ बैठा हुआ है कि बाहर निकला तो मोत आजाएगी कोई पक्षी खाजाएगा मोत और कोई नहीं है कोई जीव आएगा जिसका वो भोजन होगा उसको वो खाजाएगा वो अपने जीवन को बचाने के लिए महाँ छुपा है और वो अपने जीवन को चलाने के लिए उसको ढूंड रहा है ये जिग्यासा है दोनों की अंदर से बोलो बेटा अंदी अच्छी तरह से समझ आया अक नहीं आया बेटा मैं मना कर रहा हूँ गुर्दे माता जी प्रणाम तो आप कर लेते हैं दीपक को प्रणाम किया करो पर इस समय जो बात चल रही है उस पर प्रतिक्रिया करिए आप भी अपने अंदर से ये जीव ये जीव जो सत्य है जो सत्य है जिसके अंदर ये संसार की माया घुली हुई है बंदन से मुक्त मैंने कहा है अपनी अंतर आत्मा को आपको बंदन से मुक्त करना होगा और बंधन से मुक्त करने का मतलब है जो इस पर ये इच्छाएं चड़ी हुई है सांसारिक विशय भोग की इंसान को छोड़ करके बाकी सब पेट तक सीमित रहते हैं बाकी इंसान एक बंधन और अपने उपलाध लेता है वो है वासना वासना का बंधन वासना और त्रशना ये दो चीज उसके उपर हावी हो जाती है हाँ बेटा सही सवाल पूछा है बेटा ये चीजे ऐसी होती है जो पकड़ नहीं आती है बोलो तुम्हे तुम्हे तुम्हारी भूग पकड़ आती है कर नहीं आती है तुम्हे अपना कस्थ पकड़ आता है कर नहीं आता है तुम्हे अपने जीवन सरीर में रोग दिखाई देता है कर नहीं दिखाई देता है तुम्हें मानसिक इच्छाइं दिखती हैं को नहीं दिखती हैं परन्तु अगर अपनी जिग्यासा को पकड़ना है आत्मा की इच्छा को जिग्यासा कहते हैं अगर अंतर आत्मा की इच्छा कोन सी मेरा भगवान मुझसे क्या चाहता है मेरा भगवान मुझसे क्या चाहता है जिस दिन आपके अंदर ये गुना गया उससे मुझे फाइदा हो नुकसान हो इस बात से मुझे कुछ नहीं लेना मैं उस नरेश है आपके साथ सामने नरेश है ये लड़का एक बार पहली बार मेरे पास आया था और पहली बार मैं ही इसने अपना वो करम छोड़ दिया था जो इसकी अंतर आत्मा नहीं चाहती थी आज तक ये उसके कस्टों को भोग रहा है परन्तु दुबारे उस लाइन पर नहीं गया अंतर आत्मा नहीं मानती इसलिए नहीं गया इसी को बंधन से मुक्ती कहते हैं चाहे उसके लिए कितने ही कस्ट क्यों न उठाने पड़ें मैं उस काम को नहीं करूँगा जिसको अंतरात्मा नहीं चाहती यही बंधन से मुक्ती है बोलो बेटा समझ आया कि नहीं आया नहीं आया तो और उधारन दूँगा और समझाऊंगा जब तक बात समझ नहीं आएगी अर्था समझ का मतलब क्या है? जब तक वो गुण उसका बीज हमारी चेतना में जागरत नहीं होगा तब तक आप कुछ नहीं कर सकते रीटा वेता एक बात बोल रहा हूँ चंचल एक सब्द है चंचल जो चलाय मान हो जो इस्थिर ना हो कौन जिसमें इच्छाएं इच्छा पैदा होती हो जिसमें सानसारिक इच्छाएं इच्छा पैदा होती हो वो व्यक्ति चंचल है वो व्यक्ति गंभीर हो जाएगा जिसमें सहने का गुण पैदा हो जाएगा जिसमें सहन शक्ति पैदा हो जाएगी उसमें धैरिये पैदा हो जाएगा बेटा आत्मा को आत्म निर्बर बनाने के लिए दो गुणों की आवशक्ता है एक है निर्बहता और दूसरा है धैरिये एक है निर्बहता और दूसरा है धैरिये अगर ये दो गुण तुमने पैदा कर ली अपने जीवन में बेटा ये तो जो मैं कर रहा हूँ ये तो बक्वास है इसको बक्वास कहिए इसमें भी सत्य वो है जो निचोड है उस निचोड को समझाने के लिए बक्वास्त करनी पड़ती है दुबारे बोल रहा हूँ इस धर्ती में से कोईला निकलता है खान में से धेरो निकलता है पर उस कोईले में से थोड़ा सा हीरा भी निकलाता है जो पार्खी है वो ही उसे समझ पाते हैं वरना कोईले की जगे हीरे को भी जला लेते हैं बेटा पत्थर पर रख करके चोट मार करके उसके टुकडे कर लेते हैं और अंगीथी में लगा करके रोटी सेखने के लिए जला लेते हैं बोलो इतनी बात समझ आई एक नहीं आई जिसको मैं परम सत्य बोल रहा हूँ वो जब तक हमारी चेतना के अंदर जागरत नहीं होगा आप लंबे चोड़े भासन सुनते रहिए किताबे पढ़ते रहिए जब करते रहिए मैं यह नहीं कह रहा हूँ उसका लाब नहीं होगा निश्चित रूप से लाब होगा परंतु बेटा जब तक आपको उन कस्टों को सेहने की चमता अपने अंदर से पैदा नहीं होगी दुख कोन चाहता है क्या सुनना ही सुनना चाहते हो क्या उन कस्टों को नहीं उठाना चाहते जो आपके अंदर निर्भैता और धैरिये को पैदा कर दें याद रखना बेटा जिस दिन ये गुण पैदा होने लग जाएंगे गंभीरता आने लग जाएगी उच्छलकूद बंद हो जाएगी और आपके जीवन में एक स्थिरता होगी धैरिये होगा धैरिये होगा बेटा आवशक्ता इस बात की है तुम सारी जिन्द की प्रवचन सुनते रहो कोई फाइदा नहीं होगा जितना होना चाहिए उतना फाइदा नहीं हो गया यदि मनुष्य शत्य की तरह निर्मल और निर्विकार हो जाए निर्मल और निर्विकार हो जाए तो निर्वेता और धैरियता उसके अंदर पैदा हो जाएगी बताओ बेटा राम की पूजा हनुमान बन करके करोगे या रावन बन करके करोगे सोचो हनुमान भी आपके अंदर है और रावन भी आपके अंदर है राम किसको सुईकार करता है जिसको राम सुईकार कर ले वो ही बंधन से मुक्ती है तो अंकित बेटा आज से वैसा पूजा मत करना हनुमान की तरह से पूजा करना अच्छा बेटा बताओ हनुमान जी कितनी माला रोज करते थे हनुमान जी के गले में माला तुमने पहना रखी है रामाइन में तो मैंने एक बात सुना है राम काज की जो बिना मोहे कहां विसराम उसने ये कही नहीं लिखा गो स्वामी तुलसिदास ने राम की माला की जो बिना मोहे कहां विसराम और राम काज करने का मतलब है कि मेरा राम मुझसे क्या चाहता है मेरा राम मुझसे क्या चाहता है आप भी यही करके करें मेरा इस्थ मेरा गुरू मेरा भगवान जिसको आप मानते है वो मुझसे क्या चाहता है यही अपना करम यही अपना धे बना करके चलें तो निश्टित रूप से एक एक करम आपका उधार करने वाला हो जाएगा याद रखना मेरी बात को वरना करते रहिए कोई फाइदा नहीं होगा अपने जीवन के उस उद्देश को समझे के ये जनम किसलिए क्यों ये जनम क्यों किसलिए इस बात को सोचिए और ध्यान की तरफ को चलिए स्वेड़ बृह। सविता बर्चाश, बर्म बर्चाश, सविता, सविता, बर्म बर्चाश, बर्म बर्चाश, बर्म बर्चाश, बर्म बर्चाश, बर्म बर्म बर्चाश, बर्म बर्म बर्चाश, बर्म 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 बर्चाश, बर्म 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 बर एकत्य, अद्वित्य, साधक का सविता को समर्पन, समर्पन, विशर्जन, बिले, साधक सर्ता एक, भक्त भवान एक, एकत्व अद्वित्य, कुंदली जागर्म, कुंदली जीवनिशत्, कुंदली अन्तह पूर्जा, कुंदली प्राण विद्वत्, कुंदली योगाग्नि, कुंदली ब्रह्म जोति, स post बथ्वत्, कुंदली जीवनिशत् कुंदली क्षेत्र में प्रविश्, नूराधार क्षेत्र में प्रविश्, सविता का प्रथमचन, कुंडनी जागन का प्रथमचन, मन्थन, मन्थन, सविता सहयोग से सक्तिश्यत्र का मन्थन, मुलधार मन्थन, समुद्र मन्थन, जीवन मन्थन, प्रान मन्थन, अगन मन्थन, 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 मन्थन मन्थन से अंतर उर्जा का संब्रधन अगनिसिखा प्रज्वलन जीवन जोट जागरन द्वतियचन उर्दोगमन उर्दोगमन स्वता सहयोग से जागर्द सक्ति का उर्दोगमन आत्मु सक्ता का उर्दोगमन कुंदलनी का उर्दोगमन मूलाधार मार्जशे सहसलार तक कुंदली का उर्दोगमन मेरदंड मार्जशे आत्मु सक्ता का उर्दोगमन भूलोग से ब्रह्मलोग तक देवियान माग मूलाधार भूलोग सहसलार ब्रह्मलोग मेरदंड देवियान कुंदलनी आत्मु शक्तियां जीवनी शक्ति का उर्दोगमन उत्थान उत्कर्ष अभुदर कुंदलनी आत्मु शक्तियां तृतियचन बेधन, शोधन, जागन सविता सहयोग से सर्चक्रों का बेधन मेरदंड माग के सर्चक्रों का बेधन गान युद्ध से सक्तिश्रों का उत्खनन चक्र बेद, शब्द बेद, लक्ष बेद बेदन, शोधन, जागरुन, सर्चक्रों का जागरुन बेद हर चक्र जागरुन, स्वाधिस्तान चक्र जागरुन मलिपूर चक्र जागरुन, अनाहत चक्र जागरुन, विशुद्ध चक्र जागरुन अग्याचक्र जागरुन, सर्चक्र जागरुन, कुद्धनी जागरुन, जागरुन, सर्चक्र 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 जाग गुला दार का आत्म सप्ता में विश्तार आत्म सप्ता का विश्व सप्ता में विश्तार ग्रम सप्ता में विश्तार चिंगारी का दावानल में विस्ताद गुला दार का आत्मसक्ता में आत्मसक्ता का विस्वसक्ता में ब्रमसक्ता में चिंगारी का दावानल में जोतिका ज्वाला में विस्ताद विस्तरन जादरन कुंदलनी जादरन पंचंचन पंचंचन कुंदली का परिवर्तन गुला दार का शाश्यार में परिवर्तन साधक का सविता में परिवर्तन आत्मजोति का ब्रमजोति में परिवर्तन सविता का महनता में परिवर्तन क्वामना का भावना में परिवर्तन ब्योग का संजोग में परिवर्तन नर का नराय में परिवर्तन गुला दार का साश्यार में साधक का सलिता में सुद्रता का महनता में कामना का भावना में परिवर्तन ब्योग का संजोग में परिवर्तन नर का नराय में परिवर्तन परिवर्तन संब्रधन जागन कुंडली जागन मुक्त बंगन इस्वर दर्षन कुंडली जागन जीवनी शर्त्य जागन अंत्य उर्जा जागन प्रना विद्युत जागन योवादे जागन ब्रमजोत जागन कुंडली जागन महान जागन आत्म जागन आत्म जागन तो म जागन तनुसो मा जोते्यर गमया आसेतों मा सदु temperature में êtesो नाचेतों में dehyd्र्णे के llegar सरके valeur कर एमा पुर मा इतां गमया मेख टर मा मेतान गगा मेख नह ट्मेख दाह अंगाна झाय टर मेख यй। घ medically करिये टन कोो हाह यह वी यक समय तुम्सो माजो तिर्गाया पंचोंकार कुंडली जागन के पाच्छन पंचोंकार कुंडली जागन के पाच्छन कुंढली जागन कुंढली जागन कुंढली जागन पंचोंके टूँटा दोनों हाथ मसलें और मुख पर फिराएं आगे का काम कर लाएं आज की बास संपर